Hello everyone, welcome to our channel all exam preparation. तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी के मेरे पास मैसेजेस आ रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे कि सर प्लीज़ आप rajasthan high court का LDC का जो एग्ज़ाम हुआ था 2017 को, है ना, 23 तारीख को हुआ था, ये 2017 को हुआ था। तो इस आप लोग कह रहे थे कि सर प्लीज़ प्लीज़ आप इसका Previous Year Paper करा दीजिए जो इंग्लिश का आया था, प्लीज़ पूरा करा दीजिए, है ना। तो फिर मैं, मैं बाहर था इसलिए मैं वीडियोज़ नहीं बना पा रहा था, ठीक है। तो फिर मैंने सोचा कि एक, इसका एक पूरा प्रीवियस ईयर, जैसे मैंने आपको कहा था कि मैं इस पर लाऊंगा, तो आज पूरा डिस्कस करेंगे, मतलब Previous Year Paper जो LDC exam हुआ था वो 23 तारीख को हुआ था, ठीक है। क्योंकि आपको पता है किसी भी एग्जाम की अगर प्रिपरेशन करनी है तो आपको प्रीवियस ईयर आना जरूरी है, प्रीवियस ईयर तो आपको आना जरूरी है, तभी आप सिलेक्शन ले पाओगे, ठीक है। तो अब उसका पेपर देखते हैं कैसा आया था, क्या लेवल था, पूरा डिस्कस करेंगे, है ना, ए टू जेड, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं सेशन। स्टार्ट सेशन स्टार्ट करने से प्लीज़ आप चैनल को Subscribe कर लें, ठीक है। जितने भी वीडियोज़ हैं LDC के रिगार्डिंग वो इसी चैनल पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। जब तक का पेपर नहीं होता तब तक आपके पास वीडियोज़ इसका पूरा करा दूंगा, प्रीवियस ईयर जितना भी है ना, अब तक जितना भी पूछ पूछा गया वो सब करा दूंगा। Like कर दें, Share कर दें और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें ताकि जो ये मैं करा रहा हूँ उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करें आज का सेशन। हाँ, सो लेट्स स्टार्ट. हाँ, प्रूफ के लिए मैं बता देता हूँ कि देखो कि आपके क्या आया था 2017 को, जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी, ये भी 100 मार्क्स की और हिंदी भी 100 मार्क्स की। अब क्या है कि राजस्थान जीके भी इंक्लूड हो गए, वो भी 100 मार्क्स के हो गई है, तो टोटल 300 मार्क्स का पेपर आएगा आपका। ओके, पहले 200 का होता था, अब 300 का होगा, ठीक है। ये ऑफिशियल पेपर है, ठीक है। तो ये मैंने सेक्शन इसलिए डाले ताकि कुछ स्टूडेंट्स को अगर डाउट लगे कि सर ये जेन्युइन पेपर नहीं है इसलिए, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। हाँ, फर्स्ट क्वेश्चन भी है, देखो, Rohini proved to be the better, sorry, Rohini proved to be the best dancer than Rani. बताइए इसका आंसर। बाकी मैं तो तुमको उतना मैं जल्दी जल्दी कराऊंगा, ठीक है, आप पोज करके खुद आंसर करना, ठीक है। अब देखो, काफ़ी आपने देखा होगा कहीं ना कहीं इसका जो आंसर है, वैसे इसका आंसर तो थर्ड होगा पहली बात तो। अब कन्फ्यूजन ये क्या होगा, आप देखो फ्रेंड्स, अगर आप ये सोच रहे हो कि यहाँ पे then आ गया, यहाँ पे then आ गया, और then कब यूज़ करते हैं अपने, then कब यूज़ करते हैं, जब आप कंपेरिजन के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेस्ट की जगह क्या बेटर आएगा, काफ़ी स्टूडेंट्स ये सोच रहे होंगे, ठीक है, उनकी बात भी सही है। बट आप ये देखिए कि अगर आप यहाँ बेटर लगा देंगे, मतलब ये कहेंगे Rohini prove to be the better dancer, समझ रहे हो। पर ये याद रखना कि दा के साथ, मतलब बेटर के साथ कभी दी नहीं, दा नहीं आता, किसके साथ आता है, हमेशा सुपरलेटिव डिग्री के साथ। सुपरलेटिव डिग्री के बेस्ट है, मतलब बेस्ट के साथ ही हमेशा दा आता है, ठीक है। अगर आप बेस्ट की जगह बेटर लिख देंगे और दा लिख देंगे तो ये पूरा गलत हो जाएगा, समझ रहे हो। तो ये नहीं इसका आंसर हो सकता Rohini prove to be the better dancer, because what, because better के साथ कंपैरेटिव डिग्री है, कंपैरेटिव डिग्री के साथ कभी भी दा नहीं आता, सुपरलेटिव डिग्री के साथ दा आता है, ठीक है। तो ये तो गलत हो गया, ठीक है। अब रीज़न क्या होगा, यहाँ पे ये आएगा, मैं बताता हूँ।
यहाँ पे होगा रानीस, समझ रहे हो, रानीस, अपोस्ट्रोफी एस आ जाएगा, रानीस। तो क्या आएगा answer, Rohini proved to be the best dancer than Rani's. Okay, ये इसका आंसर होगा, एग्जैक्टली ये आंसर होगा इसका, थर्ड आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। मैं इसका रीज़न के साथ बताऊंगा पूरा, ठीक है। अब आपको स्टूडेंट सोच रहे हो कि सर दी बेटर कब आएगा, देखो वो भी रीज़न देता हूँ मैं आपको। देखो दी बेटर का आपको यूज़ कब करेंगे, जब ऐसा आ गया of the two players, of the two players, ठीक है, ऑफ द टू प्लेयर्स आ गया तो क्या आएगा, of the two players Virat is the richer, of the two players Virat is the richer, ठीक है। जब भी ऑफ द टू बॉयज़ का आ गया, ठीक है, इस टाइप से कुछ आएगा, जैसे समझ रहे हो, इस, इस टाइप पे जब, जब भी आएगा तब आपको ये, ये अब देखना है, ऑफ दी कंडीशन आ गई ना, ऑफ द टू प्लेयर्स, है ना, ऑफ दी वॉट एवर कुछ भी आए तो आपको कंपैरेटिव डिग्री का दा का यूज़ करना है। यहाँ पे कई सेंटेंस में नहीं था ऐसा, इसलिए अपने दा बेटर डांसर नहीं यूज़ कर सकते। ओके, ऑफ दी की कंडीशन है कि तभी आपको, जैसे आप बोल सकते हो Anil is the more intelligent, Anil is the more intelligent of the two boys, of the two boys आ गया तो मोर इंटेलिजेंट, दा मोर, दी मोर के साथ दा आ जाएगा। ओके, पूरा रीजन दे, फिर भी आपको डाउट हो तो पूछ लें, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड। ओके, हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। He was a, he was a very dash person, क्या होगा, इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियलाइज, इंडस्ट्रियस या इंडस्ट्री, बताइए। हम्म, इसका टाइम मैं दूंगा नहीं क्योंकि आपको पता है कि जल्दी जल्दी करेंगे पेपर पूरा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, थर्ड इसका आंसर होगा industrious, third will be the answer. इसका भी थर्ड था, इसका भी थर्ड हो जाएगा। हाँ, इंडस्ट्रियस मतलब क्या होगा, he was a very industrious person. हाँ, इंडस्ट्रियस मतलब हार्ड वर्किंग बोल सकते हैं, ठीक है, हार्ड वर्किंग हो गया आपका, एसिडुअस हो गया, एसिडुअस आपको सिनोनिम भी बताऊंगा क्योंकि आपको पता है आपके सिलेबस में है, ठीक है। Assiduous, D U O U S, ठीक है, आप कह सकते हैं, अ, डेलीजेंट, सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है diligent, D E L I G N T, diligent, ठीक है। तो ये, ये laborious, L A B O R I O U S, ये भी आप लिख लेना, कॉपी नोट डाउन कर लेना कॉपी में, क्योंकि ये सिनोनिम पूछा जाएगा, ठीक है। तो इंडस्ट्री सिनोनिम से कहोगे मतलब हार्ड वर्किंग जो होता है, है ना, मीन्स हार्ड वर्किंग, है ना। Okay, devotedly in an industrious person you can say. Okay, चलो आगे इसको हटाता हूँ, थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। तो इसका आंसर थर्ड, इसका आंसर थर्ड। नेक्स्ट देखते हैं, hopefully your efforts to develop your strength are contagious, continuous, continuous या कॉन्टाजियस, बताइए क्या आंसर होगा इसका। हम्म, द आंसर इज कंटिन्यूस, ये सबको पता होगा। सेकंड इसका आंसर हो जाएगा hopefully your efforts to develop your strength are continuous, ठीक है। योर एफर्ट्स डेवलप, आप जो, जो एफर्ट्स लगा रहे हैं, ठीक है, स्ट्रेंथ के लिए वो कंटिन्यूस होना चाहिए, ठीक है, कंटिन्यू होना चाहिए, कंटिन्यूटी होनी चाहिए आपके एफर्ट्स में, ठीक है। थर्ड इसका आंसर सेकंड हो जाएगा कंटिन्यूस, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, हाँ, अब इसमें सेंटेंस बताना है कौन सा करेक्ट होगा। One of, one of these candidates are sure to be selected, one of these candidate is sure to be selected, one of these candidate were sure, या one of these candidates have sure. देखो फ्रेंड्स, ये आपको पता होना चाहिए कि जब भी वन ऑफ की कंडीशन आएगी, वन ऑफ, ठीक है, तो उसके साथ क्या नाउन तो प्लूरल आएगा, देन वर्ब सिंगुलर आएगा, ये पढ़ना होना चाहिए। अब देखो वन ऑफ है, यहाँ पे क्या है, वर्ब वर्ब क्या आ रहा है, प्लूरल आ रहा है, आर, तो पहला गलत।
फर्स्ट रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड देखिए वन ऑफ है, ये क्या आ रहा है, वर्ब प्लूरल, थर्ड भी गलत, इसके अंदर भी हैव, ये भी गलत, बचा क्या, second, second will be the answer, second इसका आंसर आ जाएगा। ओके, समझ में आ रहा है आपको? तो क्या कहेगा, one of these, one of these candidates, ठीक है, नाउन प्लूरल आ रहा है, वर्ब सिंगुलर है, इज, ठीक है, समझ में आ गया ना। हाँ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका answer is what, second will be the answer. Okay, और भी कंडीशन होती है इसके साथ, वन ऑफ के साथ, जैसे आप कह सकते हैं एनी वन ऑफ आ गया आपका, any one of, no one of, तो हमेशा नाउन प्लूरल वर्ब सिंगुलर आएगा, ठीक है। ईच ऑफ आ गया है ना, ईच ऑफ आ गया, एवरी वन ऑफ आ गया, ईदर ऑफ आ गया, नीदर ऑफ आ गया, इन सब के साथ आपका noun plural and verb singular आएगा, नाउन प्लूरल वर्ब सिंगुलर आएगा। ओके, डन, गॉट इट ना। हाँ, समझ आ गया, तो इसका आंसर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। याद रखना कि जब भी वन ऑफ कंडीशन आएगी तो noun plural and verb singular होगा, चाहे ईच ऑफ आ गया आपका, या एवरी वन ऑफ आ गया, या नो वन ऑफ आ गया, या ईदर ऑफ आ गया, नीदर ऑफ आ गया, सब में नाउन प्लूरल वर्ब सिंगुलर का यूज होगा। जैसे each of the boys has to answer this question, each of the boy, each of आ गया, बॉयज प्लूरल हो गया और हैज सिंगुलर हो गया, तो each of the boys has to answer this question. Okay, चलूँ आगे। हाँ, फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, चूज द करेक्ट सेंटेंसेस। इसमें सेंटेंस कौन सा करेक्ट होगा बताइए। शी इज क्लेवर देन, अब देखो she is cleverer than her cousin, she is more cleverer than, ठीक है, she is cleverer than her sister. अब देखो यहाँ पे वो, अ, क्या है, कंपैरिजन है ना, कंपैरेटिव डिग्री बारे में कंपैरिजन की बात हो रही है। ओके, तो थर्ड फोर्थ तो वैसे ही नहीं होगा, क्यों, यहाँ पे कंपैरिजन आना चाहिए, हमें मोस्ट सुपरलेटिव डिग्री कैसे नहीं आ सकती, बिल्कुल गलत है, ठीक है। यहाँ पे ये थर्ड क्या समझ में आ रहा है। अब इसका आंसर क्या हो जाएगा, third will be the answer. So she is cleverer than, cleverer than her cousin, she is cleverer than her cousin. Okay, क्योंकि पहले मैं तो कंपैरिजन पता नहीं चल रहा, क्योंकि देन आ रहा है पर, अ, कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ होना चाहिए, नहीं हो रहा, मोर क्लेवर का भी होता नहीं है, तो इसका आंसर क्या होगा, she is cleverer than, she is cleverer than her cousin, ठीक है, third will be the answer. Okay, याद रखना मोर क्लेवर के साथ आप मोर यूज़ नहीं कर सकते। ओके, ये रूल्स होते हैं, है ना, वो कुछ तो सीधा सीधा इसका आंसर होता है शी इज़ क्लेवर देन। और बाकी आप सेपरेट वीडियो बोलेंगे इस पर मैं डब्बा बना दूंगा ना, आप कमेंट कर देना और लाइक जरूर करते रहना। She is cleverer than her cousin. Okay, third will be the answer. Next देखते हैं। हाँ, अब ये क्वेश्चन भी पूछते हैं कि ब्रीच ऑफ एग्रीमेंट का मतलब क्या होता है, ब्रीच ऑफ एग्रीमेंट है ना, तो इसका आंसर तो क्या हो जाएगा, पहला समझौता भंग करना, ब्रीच मतलब भंग करना, एग्रीमेंट का ब्रीच करना मीन समझौता को क्या करना, भंग, भंग कर देना। ओके, नेक्स्ट देखते हैं chronological order means, chronological order का मतलब क्या होता है सबको पता होगा, क्रम अनुसार, क्रोनोलॉजिकल क्रम अनुसार बोलते ना, क्रम अनुसार, क्रोनोलॉजिकल है ना, बस ये सबको पता होगा, तो उसका आंसर फोर्थ हो जाएगा। अगला देखते हैं, हम्म, what is the meaning of deadlock. Deadlock का मतलब क्या होता है, what is the meaning of deadlock. Deadlock means गतिरोध, डेडलॉक, डेडलॉक मीन्स गतिरोध, मतलब bottleneck, you can say bottleneck, bottle Neck, N E C K, deadlock, है ना। हिंडर यू कैन सकते हो, हिंडर मतलब ब्लॉक कर देना, रोक देना बिल्कुल तरह पूरे से, है ना। Impasse, I M P A double S C, impasse, ठीक है। चेकमेट नॉर्मल बोलते, फुल स्टॉप, हॉल्ट, रोक देना, यू कैन से ना, मतलब रोकना, you can say. Okay, next देखें, हम्म, नाइन्थ क्वेश्चन देखिए आप, नाइन्थ क्या होगा, चूज द करेक्ट ऑप्शन, टिप्पणी पत्रक, पत-, पत्रक, टिप्पणी पत्रक, तो ये सबको पता होगा, note sheet will be the answer, second will be the answer, note sheet, ठीक है। नाइन्थ का आंसर है सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, हाँ इसको मैं समझाने का मतलब तो नहीं ना, ये आपको पता है इसलिए मैं आपको समझा नहीं रहा, जहाँ आपको सिनोनिम्स बता रहा हूँ वो बता दूँगा, है ना। अगले देखिए प्रतिपुष्टि, प्रतिपुष्टि क्या आंसर हो जाएगा इसका, फीडबैक, पता होगा फीडबैक देना, जैसे आप कोई वीडियोस बना रहा हूँ मैं, जैसे मैं आपको, आप अपने नीचे फीडबैक देंगे, है ना, कोई सेशन आप देख रहे हैं तो फीडबैक देंगे, तो उसको बोलते हैं प्रतिपुष्टि, ठीक है। सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन, हाँ अदीय, अदेय प्र-, प्रमाण पत्र, अदेय प्रमाण पत्र क्या होगा, no dues certificate will be the answer, fourth इसका आंसर हो जाएगा, अदेय प्रमाण पत्र means no dues certificate. Okay, हाँ नेक्स्ट देखते हैं, choose the most appropriate synonym. अब सिनोनिम आ गया नेपोटिज्म, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है सारे सिनोनिम्स आप सारे करके जाना। हाँ नेपोटिज्म, इसका मैं सेशन ला दूंगा अगर आप कहेंगे तो। नेपोटिज्म क्या होता है, नेपोटिज्म मतलब केयरलेसनेस, इनएफिशिएंसी, क्या होता है ये, फेवरेटिज्म, एडिक्शन, बताइए, ये सबको पता होना चाहिए, है ना। तो उसका आंसर क्या देगा, हम्म, third will be the answer, favouritism, है ना। नेपोटिज्म तो पता है ना, जैसे बॉलीवुड में नेपोटिज्म होता है, है ना वो, ठीक है। बायस, डिस्क्रिमिनेशन होता है, bias you can say, partiality, है ना, इनइक्विटी, वो नेपोटिज्म। तो जैसे बोल सकते हैं आप किसी के स्टार, कोई स्टार है, है ना, सुपरस्टार है, उसका बेटा, है ना, फिल्मों में डायरेक्ट आ जाता है, अगर वो स्टार है तो ऐसे नेपोटिज्म बोलते हैं उसको। तो favouritism will be the answer, synonym हो गया इसका, ठीक है। अब सिनोनिम फीबल सब बताएंगे, फीबल, हाँ फीबल मतलब क्या होता है, वीक, तो first will be the answer, feeble means weak, not strong, ineffective you can say, ineffective, okay, strong नहीं होता जो, फिजिकली वीक, है ना, वीक होता है, a feeble mind you can say, a feeble voice, a फी, है ना, लैकिंग, मैं समझ गया कि ना, बस वीक होता है जो, फीबल, कमजोर होता है जो, उसको बोलते हैं फीबल, ओके। हम्म, नेक्स्ट देखते हैं, पहला आंसर हो जाएगा इसका, हाँ डीके, एंटोनिम बताना, याद रख, इसमें मत कंफ्यूज होना आप, आप गलती गलती से जल्दबाजी में आप वो देख लोगे सिनोनिम एंटोनिम, सिनोनिम होगा तो कर दो गलत, है ना, एंटोनिम है ये, उल्टा बताना। डीके, डीके का मतलब क्या होता है, मतलब, अ, कोलैप्स, हाँ डीके होना, सड़ जाना, डिकम्पोज्ड, डिकम्पोज टू बिकम रोटन बोल सकता है, रोटन, है ना, रोटन, सड़ जाना, डीके हो जाना, है ना। तो उसका सिनोनिम क्या हो जाएगा, मतलब एंटोनिम क्या हो जाएगा, ये सड़ रहा है तो अच्छा means flourish will be the answer, first, simple है, ठीक है, फर्स्ट फ्लरिश हो जाएगा, है ना। अगले देखेंगे सिनोनिम रेन, रेन ये सबको पता होगा, rule, second will be the answer, rule करना, रेन मतलब रूल करना। हम्म, अगले देखो कोर्स, ये इंपॉर्टेंट है, कोर्स क्या हो जाएगा इसका आंसर बताइए, रफ, पेनफुल, डेलिकेट या हार्श। हम्म, और लाइक ज़रूर कर देना सेशन को, मैं थोड़ा टाइम से देता हूँ ताकि आप भी करें, ठीक है, आपको भी आना चाहिए, खुद प्रैक्टिस करेंगे तो याद होगा। हाँ, कोर्स मतलब क्या होता है, फाइन नहीं होता जो, नॉट फाइन है ना, मतलब रिफाइंड अच्छी तरीके से नहीं होता, फाइन जो है ना परफेक्ट होता, डर्टी होता है जो डर्टी, ठीक है। तो कोर्स उसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, डेलिकेट, ठीक है। हम्म, harsh, grating you can say, मतलब इसका मैं बता रहा हूँ सिनोनिम, कोर्स का तो सिनोनिम बता रहा हूँ, grating, harsh, unrefined you can say, unrefined, refined होता है, अनरिफाइंड होता है, तो डेलिकेट उसका पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। अनरिफाइंड होता है जो पुअर क्वालिटी होता है, जो कोर्स का मतलब पुअर क्वालिटी, तो उसका डेलिकेट हो जाएगा एंटोनिम। और डेलिकेट की जगह आपका रिफाइंड आ सकता है, स्मूथ आ सकता है, सॉफ्ट आ सकता है, तो दीज आर द एंड मतलब डेलिकेट के सिनोनिम्स हो गए और कोर्स के एंटोनिम हो गया। ओके, कोर्स का एंटोनिम क्या होगा, डेलिकेट। अगला देखो डॉर्मेंट, ये भी अच्छा वर्ड है डॉर्मेंट, क्या होगा डॉर्मेंट का बताइए। मॉडर्न, परमानेंट, एंशिएंट, इनएक्टिव। हाँ, डॉर्मेंट जैसे वेलकोनो पढ़ता है ना, वेल वोल्केनो, तो inactive, dormant volcano, active volcano होते हैं ना, तो डॉर्मेंट मतलब इनएक्टिव होता है जो, है ना, इनएक्टिव, स्लीपिंग, अबिएंट, इसको हटाता हूँ, A B E Y N T, abeyant, है ना, इनर्ट मतलब इनर्ट, लेथार्जिक, लर्किंग, है ना, दीज आर सिनोनिम्स हो गए। डॉर्मेंट मीन्स इनएक्टिव, है ना। नेक्स्ट देखो रिमेंबर, ये सबको पता होगा रिमेंबर क्या होगा, रिमेंबर मीन्स बताइए, रिमेंबर सबको पता होगा रिकॉल, इसमें कोई बताने की जरूरत नहीं है। रिमेंबर मीन्स रिकॉल, रिग्रेट मतलब पछतावा, repentance you can say, penitence, पछतावा तो रिग्रेट, तो, तो रिमेंबर मीन्स रिकॉल। हाँ, एंटोनिम फैसिनेट बताइए, फैसिनेट का एंटोनिम है ना, फैसिनेट मतलब अट्रैक्ट करना अपनी तरफ को, अपनी अपनी तरफ खींचना, है ना, फैसिनेट, तो उसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, रेपल करना, ठीक है। पॉजिटिव पॉजिटिव रेपल होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव अट्रैक्ट होते हैं, so fascinate means positive negative you can say, तो repel means negative negative, positive positive repel होना, फैसिनेट अट्रैक्ट करना, fascinate, charming you can say, ठीक है। तो repel will be the antonym of fascinate. Move on to next one, at irregular intervals और ओकेजनली। एट, ये वन वर्ड आ गया आपके, वो सिनोनिम एंटोनिम था, वन वर्ड आ गए, बताइए सब। हाँ, इरेगुलर इंटरवल्स का आंसर होगा स्पोरेडिक, स्पोरेडिक, इरेगुलर इंटरवल्स में ओकेजनली, कभी कभार, ठीक है, उसको बोलते हैं स्पोरेडिक। ओके, याद रखना इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में आ सकता है, रिपीट होगा। हाँ, that which can not be corrected, that which can not be corrected, the answer is incorrigible. Incorrigible will be the answer, जो उसको करेक्ट नहीं किया जा सकता उसको बोलते हैं इनकॉरिजिबल। हम्म, नेक्स्ट देखते हैं 22, provide, uh, one who doesn't make mistakes, जो कोई कभी मिस्टेक्स नहीं करता, who doesn't make mistakes, the answer is infallible. ठीक है, ये याद कर लेना, मैं इसका सेशन भी लाऊंगा और पहले भी मैं दो वीडियोस लाए हुए हैं इसका, आप देख लेना, ठीक है। इससे पहले ईडियम फ्रेजेस बस सपोर्ट करें, बस सपोर्ट करेंगे, मैं सारी वीडियोस करता रहूँगा ना। तो one who doesn't make mistakes means infallible will be the answer, infallible. Okay, समझ आ रहा है ना? हाँ, अगला देखते हैं। Plea that a person charged with a crime was elsewhere when it was committed. Plea that a person charged with a crime was elsewhere, मतलब ये कि वो ऐसा कह रहा है कि मैं कर, मैं बहाना मारना है ना, एक्सक्यूजेस देना कि सर मैं जब ये सुसाइड हुआ था मैं यहाँ नहीं था, मैं कहीं और था, ऐसे प्ली दे रहा है वो। तो इट मीन्स क्या कर रहा है वो, बताओ क्या कर रहा है वो? एलाबाय, ठीक है, एक्सक्यूज़ बना रहा है अपनी तरफ से, एलाबाय कर रहा है। ओके, तो सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। हम्म, ये कि अच्छा क्वेश्चन है, याद रख, कंफ्यूज मत हो जाना। Plea that a person charged with excuse देना मतलब एलाबाय है ना, घुमाना है एक हिसाब से। हम्म, नेक्स्ट देखो, a study of the human race, a study of human race, what will be the answer बताइए। स्टडी ऑफ ह्यूमन रेस, ये सारे कंफ्यूजिंग है, कंफ्यूज ना हो जाए आप। हम्म, anthropology will be the answer, first will be the anthropology. Okay, याद रखना, मतलब study of human race you can say. Okay, चलूँ आगे। हम्म, हाँ, और आपका क्या होगा, एटाइमोलॉजी बताइए, history of words, history origin you can सकते हैं, history of words, origin, development, etymology, words का जो ओरिजिन है उसको बोलते हैं इटाइमोलॉजी। इटाइमोलॉजी ये भी आपके एग्जाम में आ सकता है, तो ये भी आप ध्यान रखें। ओके, हम्म, अगला देखते हैं, a group of three powerful people, a group of three powerful people, ये अच्छा है, याद रख लें आप। Fourth will be the triumvirate, triumvirate will be the answer fourth. Okay, so friends आज के लिए इतना ही। मैं आपको 25 क्वेश्चन कराऊंगा, टोटल 4 पार्ट्स में आएगा या 3 पार्ट्स में इसको खत्म कर देंगे अपने। क्यों? क्योंकि मैं इसे लंबा वीडियो में बना ताकि आप भी पढ़ सकें, इसको रिवीजन कर सकें। अगर मैं ये 1-2 घंटे का बना दूंगा फिर कोई नहीं देखता और फिर आप भी इंटरेस्ट नहीं होगे। तो ये कुछ 20 मिनट का वीडियोस बने, वीडियो बनेगा मेरे को लगता है, है ना, लगभग अपना इतना ही होगा सेशन, ताकि आपके जल्दी जल्दी रिवीजन कर लें आप। 25-25 के पार्ट में, ना, 25-25 4 पार्ट में आएगी वीडियोज़ ये, ठीक है, 4 पार्ट में वीडियो बना देंगे और डिस्कस करेंगे पूरा पेपर, ठीक है। आज के लिए इतना ही, ये 25 को मैंने करा दिए। अगर लाइक ज़रूर कर देना फ्रेंड्स, पसंद आया कमेंट कर कमेंट ना कि सर आप, अ, सर और भी जो लाना है आपके इनो वो ई डी एम्स हो गया, कुछ भी अगर पढ़ाना है मुझे, है ना, बताएं, मैं उसके लिए सेशन लाऊंगा अलग से ना। ई डी एम्स हो गया, वन वर्ड हो गया, हिंदी का भी बता दें कुछ। ओके, सो ये आज के लिए इतना ही, और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। Okay, so thank you so much, bye bye.